इस वीडियो में हम haryana current affair 12 सितंबर के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। I hope इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आप देख रहे हैं manjeet academy चैनल। चलो अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2021 में चंडीगढ़ की पीजीआई में कौन सा स्थान हासिल किया है? इसका आंसर है बी, दूसरा। नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2021 में चंडीगढ़ की पीजीआई ने दूसरा रैंक हासिल किया है। देश भर के टॉप मेडिकल कॉलेज में पीजीआई चंडीगढ़ ने दूसरा स्थान हासिल किया है। पहले स्थान पर All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi है। चंडीगढ़ की बात की जाए तो इसका क्षेत्रफल 114 वर्ग किलोमीटर है।
चंडीगढ़।
देश का पहला निजी डिजिटल कोर्ट चंडीगढ़ में विकसित किया गया। राज्य का पहला ब्रेड पार्क चंडीगढ़ में बनाया जाएगा। राजकीय पशु भारतीय ग्रे मुंगूस है। राजकीय वृक्ष आम, राजकीय फूल ढाक फूल, राजकीय पक्षी भारतीय ग्रे हॉर्न। चंडीगढ़ का निर्माण तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, haryana के किस विद्यार्थी को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया जाएगा? इसका आंसर है बी, गौरव। haryana के गौरव को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया जाएगा। यमुनानगर के गौरव को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया जाएगा। सातवीं कक्षा के छात्र गौरव सिंह के आइडिया का राष्ट्रीय स्तर पर चयन किया गया है। इस आइडिया को इंस्पायर अवार्ड नामक स्कीम में देश के टॉप साठ में शामिल किया गया है। यमुनानगर जिले की बात की जाए तो इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को हुई। नेशनल हाईवे पाँच सौ चौवालीस, उद्योग कागज मिल, शुगर मिल, धातुओं का उत्पादन। पर्यटन स्थल ताजेवाला कॉम्प्लेक्स, हथिनी कुंड कॉम्प्लेक्स, बीरबल का रंग महल, चनेटी स्तूप, गुरुद्वारा कपालमोचन यमुनानगर जिले में है। यमुना गैस लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर को हुई। सरस्वती शुगर मिल उन्नीस सौ तिहत्तर में लगाई गई एशिया की सबसे बड़ी मिल है। Railway carriage and wagon workshop उन्नीस सौ बावन में यमुनानगर में लगाया गया। क्वेश्चन नंबर तीन, haryana के कौन से शहर के अस्पतालों में न्यूरो सर्जरी की मशीन लाई जाएगी? इसका आंसर है बी, रोहतक। haryana के रोहतक शहर के अस्पतालों में न्यूरो सर्जरी की मशीन लाई गई है।
रोहतक पीजीआई के न्यूरो सर्जरी जाने वाले रोगियों के लिए राहत बड़ी खबर है। अब यहां ब्रेन ट्यूमर व रीढ़ पर लगी गंभीर चोटों का इलाज अत्याधुनिक मशीनों से होगा, जिसके लिए स्वास्थ्य मंत्री द्वारा न्यूरो सर्जरी विभाग को करोड़ों रुपए की नवीनतम मशीनें उपलब्ध करवाई हैं। रोहतक जिले की बात की जाए तो इसकी स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई। साइमन कमीशन का विरोध 8 नवंबर 1927 को रोहतक में किया गया। मिट्टी चिकनी मिट्टी, नेशनल हाईवे NH 9, NH इकहत्तर, NH इकहत्तर ए। महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी रोहतक जिले में है। इसकी स्थापना 1976 में हुई। बाबा मस्तनाथ यूनिवर्सिटी रोहतक जिले में है। मस्जिद लाल मस्जिद, शीशे वाली मस्जिद और दिन्नी मस्जिद रोहतक जिले में है। क्वेश्चन नंबर चार, haryana के किस जिले में अमेजन इंडिया कंपनी अपना सातवां आपूर्ति केंद्र बनाएगी? इसका आंसर है गुरुग्राम। haryana के गुरुग्राम जिले में अमेजन इंडिया कंपनी अपना सातवां आपूर्ति केंद्र बनाएगी। अमेजन कंपनी गुरुग्राम में अपना सातवां आपूर्ति केंद्र बनाएगी और इससे राज्य के हजारों युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे। गुरुग्राम जिले की बात की जाए तो इसकी स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई। नेशनल हाईवे NH 2 और NH 8 हैं। साक्षरता दर चौरासी पॉइंट सात जीरो प्रतिशत है। मारुति उद्योग मानेसर में इसकी स्थापना 1981 में की गई। तितली पार्क 11 नवंबर 2017 को उत्तर भारत का यह सबसे बड़ा पार्क है। राष्ट्रीय मस्तिष्क शोध संस्थान मानेसर में 16 दिसंबर 2003 को स्थापना की गई। गुरुग्राम भारत का पहला शहर है जो हर रविवार को राहगीर दिवस मनाता है। पर्यटन स्थल शीतला माता मंदिर, गर्म जल का चश्मा, दमदमा झील, पटौदी महल, समा पर्यटन क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर पाँच, haryana के कितने खिलाड़ी साठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में हिस्सा लेंगे? इसका आंसर है सी सत्तर। haryana के सत्तर खिलाड़ी साठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियन में हिस्सा लेंगे। तेलंगाना में 15 सितंबर से 19 सितंबर तक होने वाली साठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में haryana के सत्तर खिलाड़ी हिस्सा लेंगे। इसमें इकतीस महिला एथलीट शामिल हैं। कल के सवाल का उत्तर, haryana में पर्यटन नीति बनाने और परियोजनाएं चलाने के लिए कौन सी एजेंसी नियुक्त की गई है? इसका आंसर है ए पेशेवर एजेंसी। haryana में पर्यटक नीति बनाने और योजनाएं चलाने के लिए पेशेवर एजेंसी नियुक्त की गई है।
आज का सवाल है, haryana के कौन से जिले में राज्य स्तरीय योग प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? इसका आंसर आपको कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फ्रेंडों में शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।